सो हे गाइस, फाइनली इतने दिनों से इंतजार करने के बाद 5 जुलाई को ऑफिशियली OnePlus की तरफ से OnePlus Nord 3 को इंडिया में लॉन्च किया जाएगा। और Nord 3 अकेला नहीं आएगा, Nord 3 अपने साथ अपने छोटे भाई को भी लेकर आएगा, जो कि आपको OnePlus Nord CE 3 के नाम से देखने को मिलेगा। वो स्मार्टफोन इंडिया का पहला स्मार्टफोन होगा जिसके अंदर आपको Snapdragon 782G वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा। लेकिन अगर हम थोड़ी देर के लिए उसको साइड में रखकर अगर हम OnePlus Nord 3 के बारे में बात करें तो गुरु ये जो स्मार्टफोन है ये 3-4 महीने पहले ऑलरेडी ग्लोबली लॉन्च हो चुका है, लेकिन ग्लोबली ये आपको OnePlus Ace 2V के नाम से देखने को मिला था। वही स्मार्टफोन रीब्रांड होकर फिर से इंडिया में आपको OnePlus Nord 3 के नाम से देखने को मिलेगा। भाई हमें रीब्रांड से कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, आप बस अच्छे स्मार्टफोन को लेके आइए। और इस बार ये अच्छे स्मार्टफोन नहीं, बहुत ही अच्छे स्मार्टफोन को लेके आ रहे हैं, क्योंकि Nord 3 के अंदर आपको बहुत ही तगड़े फीचर्स दिया जाएगा और वो भी आपको बहुत ही एग्रेसिव प्राइस सेगमेंट के अंदर देखने को मिलेगा। तो गुरु कुल मिला के बात करें तो अगर आपको अभी के टाइम पर OnePlus Nord 3 के बारे में सब कुछ डिटेल में जानना है तो आप मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। लेकिन गुरु वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सबसे हाथ जोड़ के यही विनती करता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गुरु प्लीज आप मेरे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करिए। उसी के साथ आप नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर देना ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही को पहुंचे। और पसंद आए तो जरूर इस वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं आज के एपिसोड। ओके गाइज, डिस्प्ले की बात करें तो Nord 3 के अंदर आपको एक 6.7 इंचेस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको 120 हर्ट्ज का हायर रिफ्रेश रेट भी दिया जाएगा। ऊपर से ये एक HDR10+ certified display होगा, जिसके वजह से आपको HDR content देखने में बहुत ही मजा आएगा। ऊपर से अगर हम ब्राइटनेस की बात करें तो कुल मिला के इस डिस्प्ले के अंदर आपको 1100 नीट्स का पीक ब्राइटनेस दिया जाएगा। ऊपर से अगर हम डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो गुरु लिटरली ये स्मार्टफोन आपको बहुत ही सॉलिड बिल्ड क्वालिटी के साथ देखने को मिलेगा। मतलब ये स्मार्टफोन आपको एल्यूमिनियम के फ्रेम के साथ, ग्लास बैक के साथ देखने को मिलेगा। जहां पर अगर हम डिजाइन की बात करें तो लिटरली ये स्मार्टफोन इस प्राइस सेगमेंट का one of the good looking smartphone होगा, जहां पर ये स्मार्टफोन आपको पीछे की तरफ इंडिविजुअल कैमरा मॉड्यूल के साथ देखने को मिलेगा और डिजाइन आपको कुल मिला के बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। और गुरु उसके बाद अगर हम प्रोसेसर की बात करें तो गुरु लिटरली इसके अंदर आपको एक बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलेगा। मतलब इसके अंदर आपको MediaTek Dimensity 9000 वाला एक फ्लैगशिप प्रोसेसर दिया जाएगा। हाँ गुरु, ये एक mid range flagship killer smartphone है, लेकिन इसके अंदर आपको प्रॉपर एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन की तरह चिपसेट देखने को मिलेगा। मेरे कहने का मतलब है कि जो Dimensity 9000 वाला प्रोसेसर है, अगर मैं इसको स्नैपड्रैगन के साथ कंपेयर करूं तो ये आपको स्नैपड्रैगन 8 Gen 1 से स्लाइटली थोड़ा सा बेहतर परफॉर्मेंस निकल के देगा। लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि ये जो चिपसेट ये आपको 40,000 के अंदर देखने को मिलेगा। और प्रोसेसर के बारे में थोड़ा सा घुस के बात करें तो ये एक 4 नैनोमीटर वाला ऑक्टा कोर चिपसेट है और 4 नैनोमीटर होने की वजह से भाई ये डेफिनेटली आपको बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस निकाल के देगा। ऊपर से ये एक बहुत ही बैटरी एफिशिएंट प्रोसेसर है। तो गुरु कुल मिला के बात करें तो इस प्रोसेसर के साथ चाहे डे टू डे यूजेस के लिए हो, मल्टीटास्किंग के लिए हो, या फिर गेमिंग के लिए हो, या फिर किसी भी काम के लिए हो, इस चिपसेट के साथ इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कोई भी लेग सेटर या फिर कोई भी हीटिंग इशू देखने को नहीं मिलेगा। एंड्रॉइड एंड ओएस की बात करें तो गुरु डेफिनेटली ये smartphone out of the box आपको एंड्रॉइड 13 के साथ, ऑक्सीजन ओएस 13 के साथ देखने को मिलेगा। वेरिएंट्स की बात करें तो बताया जा रहा है कि ये स्मार्टफोन इंडिया में आपको शायद दो वेरिएंट के साथ देखने को मिल सकता है, 8 GB RAM plus 128 GB वाला स्टोरेज और 12 GB RAM plus 256 GB वाला स्टोरेज। लेकिन उसके बाद अगर हम कैमराज की बात करें तो गुरु डिस्प्ले नो डाउट बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा, प्रोसेसर आपको बहुत ही पावरफुल देखने को मिलेगा, लेकिन पता नहीं क्यों इसके अंदर आपको कैमरा सेटअप वही मिड रेंज स्मार्टफोन की तरह देखने को मिलेगा। मतलब जैसे Realme के मिड रेंज स्मार्टफोन में, Vivo के मिड रेंज स्मार्टफोन में, OnePlus के ही मिड रेंज स्मार्टफोन में आपको कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, ठीक वैसा ही आपको Nord 3 के अंदर देखने को मिलेगा। मतलब यहां पर आपको OnePlus की तरफ से ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप दिया जाएगा, जिसके अंदर आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा और एक 2 मेगापिक्सल का छोटू मैक्रो या फिर डेप्थ कैमरा देखने को मिलेगा। फ्रंट कैमरा की बात करें तो एज यूजुअली अभी तक आपको जो देखने को मिल रहा था इसके अंदर भी आपको ठीक वैसा ही देखने को मिलेगा। मतलब इसके अंदर आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया जाएगा, जहां पर अगर हम वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो OIS इस स्मार्टफोन के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेगा। आप बिना OIS के साथ रियर कैमरा के साथ 4K 30 FPS पे और 60 FPS पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। वहीं पर आप फ्रंट कैमरा से फुल HD 30 FPS पे और 60 FPS पे वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। और उसके बाद अगर हम बैटरी एंड चार्जिंग की बात करें तो Nord 3 के अंदर आपको 5000 mAh का बहुत ही बड़ा बैटरी दिया जाएगा, जो कि आराम से आपको एक डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप निकाल के दे देगा, क्योंकि इसके अंदर आपको AMOLED display देखने को मिलता है, ऊपर से आपको 4 नैनोमीटर वाला इतना बैटरी एफिशिएंट और पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो भैया डेफिनेटली आपको एक डेढ़ दिन का तो बैटरी बैकअप निकाल के देगा, लेकिन उसी के बीच में अगर आपका बैटरी कभी डिस्चार्ज हो गया तो आपको OnePlus की तरफ से out of the box 80 watt का सुपर फास्ट चार्जर दिया जाएगा। चार्ज करने के लिए आपको नीचे की साइड में टाइप सी वाला पोर्ट मिलेगा, 3.5 mm ऑडियो जैक देखने को नहीं मिलेगा। ऑडियो आउटपुट की बात करें तो डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया जाएगा। बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी की बात करें तो इसके अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया जाएगा। सो गुरु कुल मिला के अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो जो प्राइसिंग के बारे में जो लीक्स बाहर निकल कर आया है उसको देख के लग रहा है कि OnePlus Nord 3 India में आपको 30 से लेकर 40,000 के अंदर देखने को मिल सकता है। तो गुरु कुल मिला के बात करें तो आज से ठीक एक दो दिन के बाद ये स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च हो जाएगा। तो अभी के लिए बस इतना। ये था पूरा कहानी OnePlus Nord 3 के बारे में। आपको क्या लगता है इस स्मार्टफोन के बारे में मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए, और मेरा वीडियो आपको कैसा लगा वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ थोड़ा शेयर कीजिए। तो गुरु बने रहिए मेरे साथ, मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा, गुड बाय।